हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम पढ़ेंगे types of triangles on the basis of sides. तो इससे प्रीवियस पार्ट में यानी कि पार्ट वन में कंप्लीट हो चुका है Equilateral triangle. तो हम यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं Isosceles triangle और scalene triangle. तो ये video का Part 2 है, पूरी video देखिए। अब देखिए स्टार्ट करते हैं video को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Isosceles triangle की, ठीक है। अब देखिए मैं एक ट्राइंगल ड्रॉ करता हूँ। सपोज करिए ये मैंने एक ट्राइंगल ड्रॉ कर दिया। अब देखिए ये एक Isosceles triangle है, हम यहाँ पर लिख देते हैं ये एक Isosceles triangle है। तो अब हमें कैसे पता लगेगा कि ये एक Isosceles triangle है? तो यहाँ पर देखिए ए बी सी ये मैंने डिनोट कर दिया। अब देखिए इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है। प्रॉपर्टी नंबर वन, इसमें कोई भी दो साइड बराबर होंगी, ठीक है, कोई भी टू sides बराबर होगी, यानी कि हम लिख देंगे any two sides, any two sides कोई सी भी हो सकती है, आर इक्वल, ठीक है। ये इसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी हो गई। मतलब अगर ए बी साइड और ए सी साइड इस ट्राइंगल में एक दूसरे के बराबर है, बी सी इनसे अलग है, ये दोनों बराबर है, तो any two sides are equal. तो ये एक प्रॉपर्टी हो गई Isosceles triangle की। अब हम बात करते हैं प्रॉपर्टी नंबर टू की। प्रॉपर्टी नंबर टू, अब देखिए मैंने बताया था कि बड़े वाली साइड के सामने वाला एंगल बड़ा होता है और छोटे वाली साइड के सामने वाला एंगल छोटा होता है। पर यहाँ पर जो हमारी दोनों sides है, ए बी साइड और ए सी साइड, वो दोनों sides बराबर है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसके सामने वाला एंगल यानी कि ए बी के सामने वाला एंगल यानी कि ये वाला एंगल और ए सी के सामने वाला एंगल यानी कि एंगल बी, ये दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे। ये दोनों एंगल क्यों बराबर हो जाएंगे? क्योंकि ये दोनों sides बराबर है, इसलिए ये वाले दो एंगल इनके सामने वाले एंगल बराबर हो जाएंगे। तो हम यहाँ पर लिख देंगे angle B equals to angle C, ठीक है। तो ये एक प्रॉपर्टी हो गई। तो इसकी दो ही प्रॉपर्टी होती है Isosceles triangle की। देखिए क्या हम इसके angles की एग्जैक्ट वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं। तो अब देखिए मैंने आपको बताया angle A plus B plus angle C, तीनों एंगल का सम एक ट्राइंगल में 180 डिग्री होता है, ठीक है, ये बात हमें पता है। अभी आपको बताया कि एंगल बी और सी बराबर है, तो अगर बी सी को हम एक्स सपोज कर लें, एक्स डिग्री सपोज कर लें, तो अब देखिए एंगल ए प्लस, अब इसकी जगह भी एक्स रख दीजिए और इस एंगल की जगह भी एक्स रख दीजिए, बी की जगह भी और सी की जगह भी, इक्वल्स टू आ जाएगा 180 डिग्री। अब देखिए यहाँ से हम कोई कंक्लूजन निकाल सकते हैं क्या? देखिए angle A plus two X equals to कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो हम यहाँ से कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते, एग्जैक्ट वैल्यू किसी भी एंगल की हम कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो इसकी दो ही प्रॉपर्टी है, आप याद रखिए इन दोनों प्रॉपर्टी को, ठीक है। अब बात करते हैं इसका एरिया और पेरीमीटर की। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम इसके एरिया और पेरीमीटर को डिस्कस कर लेते हैं।
ठीक है, अब देखिए पेरीमीटर कैसे निकालते हैं। पेरीमीटर होता है तीनों साइड का सम। सपोज करिए ये साइड ए है, ठीक है, तो ये वाली साइड भी ए हो जाएगी क्योंकि ये दोनों बराबर है, और ये वाली साइड सपोज कर लीजिए बी है, ये वाली साइड। अब देखिए हमें इसका पेरीमीटर निकालना है, तो पेरीमीटर क्या आ जाएगा, टू ए, यानी कि ए प्लस ए और प्लस बी, तो पेरीमीटर आ जाएगा टू ए प्लस बी। ये हमारा पेरीमीटर हो जाएगा एक Isosceles triangle का। अब हमें बोल दिया कि इसका एरिया निकाल दीजिए, ठीक है, तो हम एरिया भी कैलकुलेट कर देते हैं। एरिया हमने क्या बता रखा है आपको, one by two into base into height, ठीक है। अब देखिए one by two into base क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा हमारा बी, ये जो बी सी लाइन है ना, ये बी, ये डिनोट करता है हमारा बेस को, इंटू एच हाइट। अब देखिए यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए तो ये हो जाएगी हाइट एच, ठीक है। अब ये कैलकुलेटेड एक फॉर्मूला है इसका, मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, आप उस फॉर्मूले को याद रखिए, ठीक है दोस्तों। अभी देखिए इसका फॉर्मूला होता है B divide by four under root four A square minus B square. तो ये एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है Isosceles triangle का। तो आप इस फॉर्मूले को याद रखिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में हमेशा आपके काम आने वाला है। अब देखिए बात करते हैं scalene triangle की, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने थर्ड ट्राइंगल की साइड, जो कि scalene triangle है। सपोज करिए ये एक ट्राइंगल बना दिया मैंने, इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, ये एक ट्राइंगल है। अभी देखिए ए बी और ये साइड हो जाएगी सी, ठीक है। अब सपोज करिए ये वाली साइड इसकी चार सेंटीमीटर की है, ये छह सेंटीमीटर की है और ये तीन सेंटीमीटर की है। तो हमने यहाँ पर क्या देखा कि हमारी जो तीनों sides है वो तीनों sides अलग अलग है। ये चार सेंटीमीटर हो गया, ये छह सेंटीमीटर हो गया और ये तीन सेंटीमीटर हो गया। तो ये एक scalene triangle है। इसका मतलब क्या हुआ, scalene triangle का मतलब क्या हो गया कि इसकी तीनों sides अलग अलग है, ठीक है। तो हम प्रॉपर्टी नंबर वन लिख देंगे, no sides are equal, no sides are equal. तो ये इसकी प्रॉपर्टी नंबर वन हो गई scalene triangle की। अब हम करते हैं प्रॉपर्टी नंबर टू डिस्कस। तो प्रॉपर्टी नंबर टू क्या है, प्रॉपर्टी नंबर टू हो जाएगी, जैसे ये बी सी साइड है, ये सिक्स सेंटीमीटर का है, तो इसके सामने वाली जो एंगल होगा, इसके सामने वाला एंगल यानी कि एंगल ए, वो सबसे बड़ा एंगल होगा, क्योंकि सबसे बड़ी साइड के सामने वाला एंगल सबसे बड़ा होता है, और उससे छोटा एंगल कौन सा हो जाएगा, इस वाली साइड के सामने वाला एंगल सी, और सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा, ए सी, जो हमारी साइड है इसके सामने वाला एंगल सबसे छोटा हो जाएगा। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, देखिए angle जो सबसे बड़ा एंगल हो जाएगा वो जाएगा एंगल ए, ठीक है, और उससे छोटा एंगल हो जाएगा एंगल सी, उससे भी छोटा एंगल हो जाएगा एंगल बी। तो हम स्केलन ट्राइंगल में ये चीज निकाल सकते हैं। अब देखिए इसकी सिंपल प्रॉपर्टी है तो हर ट्राइंगल की होती है, हम लिख सकते हैं angle A plus angle B angle C, ये तीनों एंगल इसके 180 डिग्री हो जाएंगे। तो इसमें यही प्रॉपर्टीज है, इससे अलावा कोई प्रॉपर्टी नहीं है इसकी। अब बात कर लेते हैं इसके पेरीमीटर की और एरिया की। <clears throat> तो अब देखिए पेरीमीटर निकालते हैं। तो पेरीमीटर हमेशा क्या होता है, sides का सम होता है। तो यहाँ पर तीनों साइड अलग अलग है। सपोज करिए ये साइड ए है, ये बी है और ये साइड सी है। तो जो हमारा पेरीमीटर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, A plus B plus C, ये इसका पेरीमीटर आ जाएगा। और अगर हमें यहीं पे बोल दिया कि इसका एरिया निकाल दीजिए, तो हम एरिया कैसे निकालेंगे। अब देखिए मैंने ऑलरेडी एक video बनाई है हीरोन्स फॉर्मूला पर। जो हमारा हीरोन्स फॉर्मूला होता है वो स्केलन टाइप के जो ट्राइंगल होते हैं उनमें काम आता है एरिया निकालने के। तो अब देखिए मैं यहाँ पर फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है, S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। यहाँ पर जो ए, बी और सी है वो तो इस ट्राइंगल की साइड है, एक साइड हो गई ए, एक साइड हो गई बी और तीसरी साइड हो गई सी। अब देखिए बात करते हैं कि ये एस क्या है। तो एस क्या है, एस का मतलब होता है हाफ पेरीमीटर। तो एस का फॉर्मूला है A plus B plus C divide by two. तो एस की वैल्यू आप यहाँ से कैलकुलेट करेंगे। तो अब देखिए मैंने आपको एस की वैल्यू भी बता दी और एरिया का फॉर्मूला भी लिखवा दिया। अगर आपको कोई किसी भी टाइप के ट्राइंगल का एरिया कैलकुलेट करना हो और उसकी तीनों sides गिवन हो तो आप इस फॉर्मूले से उसका जो एरिया होगा वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर ये video अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए। मिलते हैं दोस्तों पार्ट थ्री में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि triangles कितने पार्ट के होते हैं on the basis of angles. तो आप उस पार्ट को भी जरूर देखिए, आपका ट्राइंगल पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट video में।